नमस्ते and hello everyone, no rule kitchen में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम यहाँ पे बनाएंगे व्रत के लिए रामदाने का halwa, जो कि खाने में जितना ही स्वादिष्ट है उतना ही बनाने में आसान। तो चलिए देखते हैं ये कैसे बनता है। आज के मेरे वीडियो में kitchen से रिलेटेड एक टिप है जो कि आपके बहुत काम आएगा, इसलिए आप मेरा वीडियो ज़रूर पूरा देखिए वो टिप जानने के लिए। halwa के लिए हमें चाहिए एक कप रामदाना या राजगिरा का आटा, एक कप चीनी, आधा कप अप्रॉक्स घी, चुटकी भर इलायची और DRY FRUITS कटे हुए गार्निशिंग के लिए। मैंने अप्रॉक्स तीन कप पानी एक पैन में गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है और अब हम दूसरे पैन में घी गरम करके मीडियम आंच पे रामदाने का आटा सेकेंगे। आटा हम अप्रॉक्स दस मिनट के लिए सेकेंगे और इसको आपको कंटिन्यूसली चलाते रहना पड़ेगा ताकि आटा जले ना। घी आपको अगर कम लगे तो आप अपने अकॉर्डिंग और भी डाल सकते हैं। आज का हमारा टिप ऑफ द डे ये है कि अगर आप आलू का halwa बना रहे हैं तो वो आलू का halwa कढ़ाई में यूजुअली चिपक जाता है, तो halwa हमारा चिपके ना, इसके लिए हम कढ़ाई में घी डाल के दो चम्मच कुट्टू का आटा अगर डालते हैं, उसके बाद इसको भून के आलू डालेंगे तो हमारा आलू का halwa चिपकेगा नहीं कढ़ाई में। आप इस टिप को घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा एंड देखिएगा कमाल कि आलू का halwa कितना मस्त एंड कितना इजीली बन जाता है बिना कढ़ाई में चिपके हुए। ये देखिए आटे का कलर चेंज हो गया है, ये ब्राउनिश कलर का हो गया है एंड खुशबू भी इसमें बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसमें जो पानी गरम किया था वो डालेंगे। पानी थोड़ा-थोड़ा करके डालिएगा। आप पानी की जगह इसमें दूध भी यूज़ कर सकते हैं। पानी डाल के आप इसको कंटिन्यूसली चलाते रहिए। जब आटे में से घी सेपरेट होने लगेगा तब हम इसमें चीनी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें अब इलायची पाउडर डाल के मिक्स करेंगे।
रामदाने का halwa तैयार है। अब हम halwa को एक बोल में ट्रांसफ़र करेंगे और लास्ट में गार्निशिंग के लिए कटे हुए DRY FRUITS डालेंगे। इस halwa की खासियत ये है कि ये ठंडा होने पे भी उतना ही टेस्टी लगता है जितना कि गरम में। तो इस टेस्टी से हलवे को आप लोग घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा व्रत में एंड मुझे कमेंट्स के थ्रू बताइए कि कैसी लगी। मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा।